नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel S M R study point में। कैसे हो आप सब लोग? तो साथियों, आपको पता है कि हमने आपसे कुछ दिन पहले ही एक वीडियो शेयर की थी, उसके अंदर रिगार्डिंग मैंने बताया था कि आपको Hssc clerk के रिजल्ट की जो वेटिंग है उसको लेकर खुशखबरी मिल सकती है। उसके रिगार्डिंग पिछले कुछ दिनों में आपकी आंसर की भी आ गई और कल आपका डिटेल रिजल्ट भी आ गया। तो ऐसी उम्मीद थी कि अब जो आपका जो फाइनल लिस्ट है वो भी क्लियर हो जाएगी, पर आज सुबह से ही जैसे कि मेरे पास लगातार कमेंट आ रहे हैं बच्चों के कि सर केस हो गया है, क्या जो वेटिंग है वो होल्ड पे चली जाएगी। तो उसी के ऊपर बात होगी कि केस क्या हुआ है और क्या वेटिंग होल्ड में होने वाली है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और हमेशा की तरह वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। तो चलिए एक बार मैं आपको मोटा मोटी बता देता हूँ कि केस क्या है। केस जो डाला गया है एक बच्चे के द्वारा वो है ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के अंदर। ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के अंदर वो बोल रहे हैं कि उसके सिक्सटी प्लस फाइव यानी सिक्सटी फाइव मार्क्स होने हैं और वेटिंग के अंदर जो कैंडिडेट आए हैं उनकी जो नंबर है वो सिक्सटी फोर तक हैं। तो सीधा सीधा मतलब उसका ये है कि उसका हो जाना चाहिए था या नहीं होता तो वेटिंग के अंदर आ जाना चाहिए था। पर हमें सभी को पता है कि Hssc का जो नया रूल है जो clerk के अंदर लागू हुआ था कि उसके अंदर एक डीवी की मिनिमम कट ऑफ आई थी। उसके बाद में डीवी के लिए जो एलिजिबल बच्चे थे उनको स्क्रूटनी के लिए बुलाया गया था और डॉक्यूमेंट्स के चेक होने के बाद ही आपको सोशल इकोनॉमी के नंबर दिए गए थे। यानी कि जो आपकी ई डब्ल्यू एस की डीवी की कट ऑफ थी जो कि आपकी थी बासठ तिरसठ नंबर पर, मेरे हिसाब से तो सिक्सटी थ्री पे ही होगी, और उसके जो पार कर गया था सिर्फ उन्हीं बच्चों को ही सोशल इकोनॉमी के नंबर मिले हैं, बाकी किसी का डीवी भी नहीं आया। यानी जो बच्चा केस कर रहा है ये आपका सिक्सटी प्लस फाइव के अंदर मेरा वेटिंग के अंदर आ जाना चाहिए था, इस बच्चे का अभी तक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी नहीं हुआ है, ये बात आप क्लियर मान के चलिए। तो अब ये केस हुआ क्यों है? पहली बात तो कि बच्चे उम्मीद लगा के रखते हैं एक एक भर्ती बहुत बहुत लंबे समय तक। आपको पता है कि हरियाणा में clerk के बाद कोई भर्ती नहीं हुई है, मोटा मोटी जो हिसाब है ये है। फिर ये सोचते हैं कि भाई कंपटीशन को काटने से अच्छा है कि जो हो गया है क्या पता उसी की पूछ पकड़ लो, उसी के अंदर क्लियर हो जाए। तो इसी उम्मीद में बच्चे केस कर देते हैं और पूरी तरह जो फैक्ट्स हैं उनको समझते नहीं हैं। तो पहली बात तो ये था कि ये केस है आपका टिकने वाला नहीं है। Hssc का जो आ, पहले केस हुए थे बच्चों के, उनके अंदर कह दिया गया था कि सिर्फ उन्हीं को सोशल इकोनॉमी के नंबर दिए गए हैं जिन्होंने जो आपकी डीवी की कट ऑफ है उसको क्लियर किया है। अब बात जो लास्ट में बचती है वो ये बचती है कि ये जो आपके अंदर लास्ट में लाइन है इसने बच्चों को थोड़ा सा हिला के रख दिया है कि till then waiting list notified as per result HSSC shall not be given effect and shall be put on. तो इसका भी कोई ज़्यादा चक्कर नहीं होता है। आपको पता है कि Hssc का काम करने का तरीका क्या है, सिर्फ उनकी इच्छा चाहिए कि उनको लिस्ट निकालनी है। पहले भी केस होते रहे हैं, एक आधी जो कैटेगरी के बच्चे ने केस कर रखा है उसकी एक दो सीट को होल्ड पे रखकर उन्होंने रिजल्ट निकालता रहा है पहले भी HSSC, और इसके अंदर भी कोई दम है नहीं, तो इसके रिगार्डिंग मुझे नहीं लगता कि कोई होल्ड वगैरह होने वाला है। अगर HSSC को लिस्ट निकालनी है, जो कि लगभग आप ये मान के चलिए कि 95% तक बिल्कुल तैयार है, तो वो बहुत ही जल्द आपकी आ सकती है। और अगर HSSC की मंशा अगर कुछ चेंज होती है तो उसके रिगार्डिंग भी आपको अपडेट दी जाएगी, जो कि कम चांसेस हैं। तो मुझे नहीं लगता कि इस केस से कोई ज़्यादा आपकी वेटिंग के ऊपर इफेक्ट पड़ने वाला है। बाकी पॉजिटिव रहिए, हरियाणा पुलिस का एग्जाम आ गया है, उसके लिए अच्छे से आप प्रिपरेशन करके जाइए। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद दोस्तों।